So hello everyone, welcome to our channel code for life. और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं इनहेरिटेंस के बारे में। लास्ट वीडियो में हम लोगों ने क्लासेस के कॉन्सेप्ट को समझा था कि क्लासेस कैसे काम करते हैं JavaScript में, आप लोग क्लासेस के अंदर कैसे मेथड्स को डिक्लेयर करते हैं, कैसे उन्हें डिफाइन करा जाता है। एंड then आज उसी के हम लोग एक्सटेंडेड कॉन्सेप्ट पढ़ने वाले हैं कि उसमें जो पैराडाइम्स हम लोग फॉलो करते हैं, जो क्लासेस प्रॉपर्टीज होल्ड करता है, लाइक इनहेरिटेंस क्या होता है, पॉलीमॉर्फिज्म क्या होता है, स्टैटिक प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, तो ये हम आगे आगे सीरीज में जानते जाएंगे। सो, फिलहाल जो इनहेरिटेंस होता है वो जब कोई क्लास किसी क्लास से कुछ प्रॉपर्टीज या कैरेक्टरिस्टिक्स को डिराइव करती है तो उस सिनेरियो को हम बोलते हैं इनहेरिटेंस। एग्जाम्पल के तौर पे आपके पास एक एनिमल नाम की क्लास है जिसके अंदर काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज या मेथड्स हैं जो एक एनिमल कैटेगरी को बिलोंग करती हैं। एंड then हमने क्या करा, एक डॉग नाम की क्लास बनाई एंड आपको पता है कि डॉग भी काइंड ऑफ एनिमल है, तो डॉग एनिमल का सबसेट हो गया। तो हम दोनों के लिए इंडिविजुअली प्रॉपर्टीज लिखने से बढ़िया क्या करेंगे, हम सारी प्रॉपर्टीज को एनिमल क्लास के अंदर जो है लिख देंगे एंड उसके बाद डॉग क्लास उससे कुछ प्रॉपर्टीज को डिराइव कर लेगा एंड कुछ नई प्रॉपर्टीज हम अपनी तरफ से ऐड कर देंगे। तो हमारा जो प्रॉपर जो ओवरऑल code का साइज है वो रिड्यूस हो जाएगा। तो इसमें जो दो कॉन्सेप्ट आते हैं वो आते हैं हमारे सुपर क्लास एंड एक होता है हमारा सब क्लास। तो सुपर क्लास आपकी पेरेंट क्लास होती है जो आपकी मेन क्लास है, एंड then सब क्लास क्या होती है, डिराइव्ड क्लास, जो आप सुपर क्लास से इनहेरिट कर रहे हैं। तो यहाँ पर एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं इसके कॉन्सेप्ट को कि इनहेरिटेंस की जरूरत क्यों पड़ती है और क्यों आपको इसे यूज करना चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख रहे होंगे यहाँ पर तीन क्लास हैं, एक क्लास बस है, एक क्लास कार है और एक क्लास ट्रक है। सो तीनों के अंदर कुछ कुछ मैकेनिज्म्स और प्रॉपर्टीज में लिखे हुए हैं जो आप रियल वर्ल्ड में फॉलो करने वाले हैं। इसको एक रियल वर्ल्ड सिनेरियो की तरह इमेजिन करिए। सो क्लास बस में तीन मेथड्स हैं। पहला फ्यूल अमाउंट, जो बताता है आपको कि जो फ्यूल का अमाउंट है अभी कितना बचा हुआ है। दूसरा जो मेथड है वो है कैपेसिटी। सो कैपेसिटी आपको बताती है कि आपके फ्यूल टैंक की कैपेसिटी कितनी है। एंड तीसरा है आपका एक मैकेनिज्म जिसे बोलते हैं हम अप्लाई ब्रेक, जो फंक्शन आप कॉल करते हैं तो ब्रेक जो है लग जाती है। तो ऐसे ही आपने देखा तीनों मेथड तीनों में कॉमन है, तीनों क्लासेस में। बट यहाँ पर एक दिक्कत क्या है कि आपने देखा कि मेरे को इंडिविजुअली क्लासेस के लिए इंडिविजुअली बार बार सेम मेथड्स को डिफाइन करना पड़ा। और ऐसे ही मेरे पास अगर मैं एन नंबर ऑफ व्हीकल्स के लिए अगर मैं ये प्रोग्राम बना रहा हूँ तो ये प्रोग्राम बहुत ही ज्यादा लेंदी होने वाला है। सो इसका सोल्यूशन क्या है, इसका सोल्यूशन है इनहेरिटेंस। मुझे क्या करना होगा, एक मेन क्लास बनाऊंगा जो कि व्हीकल नाम की होगी, जिसमें मैं तीनों मेन प्रॉपर्टीज को डिफाइन कर दूंगा। एंड then उसके बाद तीन क्लास जो है उसमें से इनहेरिट कर लूंगा, जो कि class bus, class car and class truck होगी।
सो इनहेरिटेड क्लास में बेस क्लास की प्रॉपर्टीज तो होंगी ही होंगी और मैं चाहूँ तो कुछ इंडिविजुअली प्रॉपर्टीज अपनी तरफ से ऐड कर सकता हूँ। जैसे अगर मैं बस में सीट्स ऐड करना चाहूँ तो बस में सीट्स ज्यादा होती हैं तो वो अपनी तरफ से ऐड कर सकता हूँ। हाउएवर जो क्लास में जो सीट्स होती हैं वो कम होती हैं, तो मैं कुछ प्रॉपर्टीज अपनी तरफ से भी इनमें ऐड कर सकता हूँ। तो मुझे मेरा जो यहाँ पर दोबारा से जो code लिखने का काम था वो कम हो गया है, मुझे दोबारा सेम code रिपीट नहीं करना पड़ेगा। मुझे क्या करना है, एक बार सिर्फ code लिखना है अपनी मेन क्लास में एंड मैं एन नंबर ऑफ क्लासेस इससे इनहेरिट कर सकता हूँ। तो आपने देखा कितना बड़ा एडवांटेज है यहाँ पर इनहेरिटेंस यूज करने का। तो चलिए चलते हैं अपने एडिटर में एंड इस प्रोसेस को ओवरऑल समझते हैं। सो, यहाँ पर मैं आ गया हूँ अपने एडिटर में एंड then इसके बाद यहाँ पर मैं अपनी जो JavaScript की फाइल है इसे खोलूंगा और यहाँ मैं बनाता हूँ एक क्लास जो कि होगी एनिमल नाम की। तो यहाँ पे क्लास में हो गया एनिमल एंड इस एनिमल में पहले बना लेते हैं कंस्ट्रक्टर, ठीक है। कंस्ट्रक्टर में नेम आ जाएगा एनिमल का एंड जो भी नेम आ रहा होगा वो हम नेम में असाइन कर देंगे। एक बना लेते हैं इसकी स्पीड की डिफॉल्ट स्पीड अभी कर देते हैं जीरो because एक एनिमल किस स्पीड से भागता है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर कुछ मेथड जो है हम बना लेते हैं। तो पहला मेथड क्या होगा, पहला मेथड होगा एनिमल का नाम प्रिंट करने के लिए, प्रिंट नेम, ठीक है। ये हमारा मेथड हो गया एंड then ये क्या कर रहा होगा, जब भी आप इसे कॉल करेंगे ये प्रिंट कर देगा यहाँ पर आपका एनिमल का नाम। तो यहाँ पर लिख देते हैं I am and then यहाँ पर इस एनिमल का नाम जो है हम लोग लिख देंगे this dot name. तो ये क्या हो गया, ये एनिमल का नाम जो है प्रिंट कर देगा। सो, दूसरा जो मेथड होगा वो उसकी स्पीड दिखाएगा कि किस स्पीड से वो भाग रहा है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं स्पीड एंड then यहाँ स्पीड ना रख के रन लिख देते हैं एंड यहाँ पर हम लोग स्पीड पैरामीटर को रिसीव कर लेंगे, ठीक है। और जो भी आ रहा होगा उसको हम लोग प्रिंट करवा देंगे और यहाँ लिख देंगे कि this animals runs at speed of and यहाँ पर जो है उसकी स्पीड को प्रिंट कर लेंगे। तो this dot speed इधर हमने लिख दिया, ठीक है। अब इसके बाद एक लगा देंगे हम फंक्शन जो अगर एनिमल कभी भाग कर रुकता है तो वहां पर हम लोग स्टिल खड़ा हुआ है अभी, तो स्पीड उसकी जीरो हो जाएगी। सो यहाँ लिख देते हैं स्टॉप का एक फंक्शन, ठीक है। और यहाँ कर देते हैं this dot speed को जीरो because जो भी स्पीड होगी वो अब नहीं रहेगी, दोबारा से स्पीड जीरो हो जाएगी। एंड यहाँ पर जो है कंसोल डॉट लॉग एंड यहाँ पर लिख देते हैं this dot name stands still और ये जो है हमारी क्लास जो है बनके रेडी हो गई। सो आप देख रहे होंगे कि हर एनिमल भाग सकता है और हर एनिमल का कुछ ना कुछ नाम होता है, ठीक है। तो आप अपने क्या करा, आपने एक ब्लूप्रिंट बना लिया, अब इसको हम लोग यूज कर सकते हैं। सो लेट से हमने यहाँ बनाते हैं यहाँ पर डॉग क्लास। सो यहाँ पे सिंटेक्स क्या होता है, आपको अपनी क्लास का नाम लिखना होता है जब क्लास बनानी है एंड उसके बाद हम लोगों को यहाँ पर एक्सटेंड कीवर्ड जो है यूज करना होता है। सो एक्सटेंड कीवर्ड बताता है आपको कि अब आप आगे लिखने वाली क्लास की प्रॉपर्टीज एंड मेथड्स को यूज कर सकते हैं। सो, हमें किस क्लास से इनहेरिट करना है उसका नाम लिखना होता है। लेट से हमारी जिसे बोलेंगे वो होगी हमारी सुपर क्लास।
तो उसका जो नाम है वो मैंने लिख दिया यहाँ पर। एंड then इसके बाद जो है यहाँ पर मैं क्लास बना लूंगा। यहाँ पर लेट से मैं एक और मेथड जो है ऐड कर देता हूँ एंड यहाँ पर जो मेथड होगा वो होगा हाइड का। सो लेट्स से यहाँ पर एक हाइड मेथड बना देता हूँ एंड यहाँ पर लिख देता हूँ कंसोल डॉट लॉग एंड यहाँ लिख देता हूँ दिस डॉट नेम हाइड्स, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एक और मेथड जो है बना लिया। तो अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर देखिए होता क्या है कि अब ये जो मेरा डॉग नाम की क्लास है ना, ये इस हाइड मेथड को तो यूज कर सकती है, बट यहाँ पर जो मैंने प्रिंट नेम बनाए हैं, रन बनाए हैं, स्टॉप बनाए हैं, इन सबको भी ये यूज कर सकती है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग कह रहे होंगे कि यहाँ पर आप क्लास में कंस्ट्रक्टर बनाते हैं, यहाँ पर क्यों नहीं है। यहाँ पर भी है कंस्ट्रक्टर, एक डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर है, अगर आप नहीं बनाते हैं तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली इंटरप्रेटर बनाता है। उसकी बात अभी आगे करेंगे, फिलहाल आप ये समझिए कि इनहेरिटेंस का कॉन्सेप्ट काम कैसे करता है। तो यहाँ मैं एक बनाता हूँ ऑब्जेक्ट, तो यहाँ पर होगा let dog is equal to new dog, ठीक है। और यहाँ जो है डॉग का नाम पास कर देते हैं, तो नाम इसका हो गया लेट से हस्की, ठीक है। इसको सेव कर लेते हैं एंड इसके बाद अब लोगों को क्या करना पड़ेगा, अपने को मेथड कॉल करना पड़ेगा। तो अब आप देखेंगे कि डॉग नाम का यहाँ पर ऑब्जेक्ट बन चुका है, तो ये इस मेथड को कॉल कर सकता है जो कि है प्रिंट नेम, जो इसका नाम जो है प्रिंट करेगा। सो यहाँ पर हम डॉग डॉट प्रिंट नेम जो है कॉल करेंगे एंड यहाँ को इसको सेव करने के बाद इसको जो है ओपन सर्वर में ओपन करके देखेंगे यहाँ पर। एंड यहाँ पर आप देखेंगे जो आउटपुट आ रहा है वो क्या आ रहा है। इधर कंसोल में चलते हैं इधर सीधे अपने, और कंसोल में आप देख रहे होंगे यहाँ पर आ रहा है I am husky. तो मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि आप अपने पेरेंट क्लास के मेथड को सिंपली यूज कर रहे हैं, आपको बार बार वो चीज नहीं लिखनी पड़ी। सो ऐसे ही आप चाहें तो यहाँ पर अपनी स्पीड भी प्रिंट करवा सकते हैं। तो यहाँ पर लिख देता हूँ मैं रन, एंड रन एक आर्ग्यूमेंट लेगा, तो यहाँ लिख देते हैं 87, सो 87 kilometre per hour, let's say assume कर लेते हैं अभी। सो ये रन कर रहा है। सो अगर मैं इसको सेव करके दिखाऊं तो this animals run and speed of zero. So zero क्यों आ रहा है? जीरो इसलिए आ रहा है बिकॉज हम लोगों ने क्या करा है यहाँ पे दिस डॉट स्पीड को यहाँ पर अपने को सेट करना पड़ेगा स्पीड के इक्विवेलेंट। और इसके बाद अब देखेंगे आप जो आउटपुट आएगा वो आएगा this animals run at speed of 87। तो 87 यहाँ पर अपना आ गया। तो ऐसे ही आप देख रहे होंगे अगर मैं यहाँ पर सिर्फ अपना चाइल्ड क्लास जो है अपने फंक्शंस को कैसे एक्सेस करेगा, तो यहाँ लिखना होगा मेरे को डॉग एंड देन यहाँ पर लिखना होगा हाइड एंड इसको कर लूंगा मैं सेव। तो सेव करने के बाद आप देख रहे होंगे यहाँ हस्की हाइट जो है यहाँ पर प्रिंट हो गया। तो ये तरीका था क्लास को इनहेरिट करने का। नेक्स्ट अगर बात करते हैं वो होता है मेथड ओवरराइडिंग। मेथड ओवरराइडिंग क्या होता है कि लेट से कि आपने एक फंक्शन बनाया था अपनी पेरेंट क्लास में जो कि हो गया प्रिंट नेम या रन या स्टॉप। तो अगर आप सेम नाम से अपनी चाइल्ड क्लास में भी अगर फंक्शन बनाते हैं सो दिक्कत ये है कि लेट से कि अगर आप उस फंक्शन को कॉल कर रहे हैं तो कौन सा फंक्शन कॉल होना चाहिए, क्या वो चाइल्ड क्लास का कॉल कॉल होना चाहिए या पेरेंट क्लास का कॉल होना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पे आपने एक मेथड बनाया अपनी व्हीकल नाम की क्लास में कि एक और मेथड जैसे मैं ऐड करता हूँ लेट से, तो यहाँ पर मैं करना चाहता हूँ number of gears. So number of gears हर एक व्हीकल में अलग अलग होते हैं, ठीक है। नंबर ऑफ गियर्स किसी बस में अलग होंगे, कार में अलग होंगे, ट्रक में भी अलग होंगे। तो मैं चाहता हूं कि मुझे डिफॉल्ट प्रॉपर्टी जो मेथड है जो गियर का वो तो मिले ही मिले, बट मैं अपनी क्लास में भी डिफाइन करूं उस गियर को, तो टाइम के अकॉर्डिंगली, मतलब जगह जहां मुझे जैसे जरूरत है मैं उसको वैसे यूज कर पाऊं। तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, ओवरराइड करना पड़ेगा। आपने डिफॉल्ट एग्जिस्टिंग फंक्शनैलिटी क्या कर दिया, ओवरराइड कर दिया। तो उसके लिए क्या करना होता है, लेट्स से आपने यहाँ पर स्टॉप बनाया हुआ है, तो मैं ये सेम स्टॉप जो है यहाँ बना लेता हूँ। तो उसके लिए क्या लिखता हूँ, यहाँ पर स्टॉप लिखता हूँ, ये मेथड बन जाएगा। यहाँ पे ये कंसोल डॉट लॉग अगर मैं प्रिंट कर दूंगा और यहाँ लिख दूंगा कि I am a method of child class, ठीक है। यहाँ पर इसको सेव कर लेते हैं और अब आप देख रहे होंगे अगर मैं यहाँ पर अब स्टॉप कॉल करूँ तो आप देखना यहाँ पर कौन सा कॉल हो रहा है, ठीक है। सेव कर दिया और यहाँ पर आप आउटपुट देखो, I am a method of child class, ठीक है। बट स्टिल you want कि आपको यहाँ पर इस स्टॉप की फंक्शनैलिटीज को भी चाहिए। मतलब देखो यहाँ पे आपने एक नई फीचर इसमें ऐड किया, नई फंक्शनैलिटी ऐड करी, it's okay, it's totally okay, but आप ये भी तो चाहते हैं ना कि मेरी जो डिफॉल्ट फंक्शनैलिटी है जो पहले से चली हुई आ रही है मैं उसका भी यूज उठाऊं, वरना फायदा क्या हुआ इनहेरिटेंस का, मुझे अगर सेम मेथड का code दोबारा लिखना पड़ा तो वहां पे आपका काम आता है सुपर, ठीक है। सुपर आपको कॉल करना होता है, सुपर रेफरेंस होता है पेरेंट क्लास का, तो आप सुपर की हेल्प से पेरेंट क्लास के प्रॉपर्टीज एंड मेथड को रेफर कर सकते हैं, ठीक है। हमने अभी तक दिस पढ़ा था, दिस क्या होता है कि जो ऑब्जेक्ट फंक्शन को ऑन करता है उसको रेफर करता है, बट सुपर क्या करता है, पेरेंट क्लास को रेफर करता है, ठीक है। सो सुपर डॉट स्टॉप यहाँ पे अगर मैं कॉल कर लूं एंड इसको अगर सेव कर लूं तो आप देखना यहाँ पर जो है चीजें कैसे हो रही हैं, ठीक। यहाँ पर आप देखना, यहाँ पर सुपर डॉट स्टॉप में इससे मैंने कॉल किया तो यहाँ पर हस्की स्टैंड स्टिल जो है ये भी प्रिंट हो रहा है। तो हस्की स्टैंड स्टिल क्यों प्रिंट हो रहा है, सो इसको कुछ ऐसे समझते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको आउटपुट दिखाता हूँ और आप यहाँ पर आउटपुट देखो, आप क्या हो रहा है कि प्रिंट नेम तो अपना I am husky से हो रहा है, इसके बाद रन जो है स्पीड प्रिंट हो रही है, इसके बाद हमने हाइट कॉल किया तो हस्की हाइट्स हो रहा है। देखिए दो आउटपुट कैसे आ रहे हैं, दो आउटपुट ऐसे आ रहे हैं। यहाँ पर मैंने सुपर की हेल्प से पेरेंट क्लास का स्टॉप कॉल किया तो उसने प्रिंट कर दिया यहाँ पर नेम एंड स्टैंड स्टिल, तो ये इससे प्रिंट हो गया। देन इसके बाद मैंने कुछ फंक्शनैलिटीज और ऐड करी थी, उसके बाद ये एग्जीक्यूट होना शुरू हो गया। सो इस तरीके से आप पेरेंट क्लास का फंक्शन भी एग्जीक्यूट करवा सकते हैं, उसकी फंक्शनैलिटी जो आपकी एग्जिस्टिंग फंक्शनैलिटीज है उसको यूज कर सकते हैं। सो ये काफी अच्छा कॉन्सेप्ट है, आपको बार बार सेम सेट ऑफ code जो है रिपीट नहीं करना पड़ता है, आप उसे एक ही बार लिखकर उसको उसकी फंक्शनैलिटीज को बार बार यूज कर सकते हैं, कुछ फंक्शनैलिटीज ओवरराइड भी कर सकते हैं।
सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा so make sure you hit the like button and subscribe to our channel ताकि आपको ऐसी वीडियोस मिलते रहे फ्यूचर में। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे कंस्ट्रक्टर ओवरराइडिंग की, जैसे हमें अपने मेथड ओवरराइड किए थे कि आपने डिफॉल्ट एग्जिस्टिंग प्रॉपर्टीज को भी थोड़ा अपडेट करके उसको दोबारा से यूज कर लिया। तो अगली बात करेंगे जो एक कंस्ट्रक्टर है इसको कैसे आप ओवरराइड कर सकते हैं, बिकॉज ये बहुत ही मजेदार कॉन्सेप्ट होने वाला है। सो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.